हाई वेलकम बैक टो मैं चैनल आज की जो मेरी रेक्शन वीडियो है वह है साइन ओफ क्यामत प्रॉफि मुहम्मद सललालाहिए वसलम मैंशन फॉर्टिन हंडर्ड यह अगो जो प्रॉफि मुहम्मद हैं क्यामत को देखते हैं फिर हम लोगों को बहिए पादा चरहें है कि क्यामत जब आएगी तो किया साइन होंगे न्हों मैं नहीं नहीं है वह इतने किस दो शुच्छे वोंट बशुर बंगो तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इसमें एक्जेक्टी क्या सा इंस्पेंशन के गए हैं तो लेट स्टार्ट अब वीडियो असलाम अलेकुम दोस्तों मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी दूस्तों मसल्मान होने के नाते कुर्बे कियामत पर और रोजे मैशर पर हमारा इमान है जिस दिन हर जिन्दा चीज़, जमीन, पहाड, अस्मान, हर चीज़ फना हो जाएगी और सिर्फ अल्ह ताल्ह की जात बाकी रहेगी जिसे कियामत कहते हैं क्यामत के मुतलिक हर उम्मत के अंबिया कराम ने अपनी अपनी उम्मत के लोगों को ड्राया लेकिन हजूर पाक सलिए लिए वाली वाली विसलम चौंका आखरी नभी है और आपके बाद क्यामत तक कोई नभी नहीं आना था लहाज आपने क्यामत की निशानियों को उम्मत को वाज़ तोर पर खोल खोल कर बयान फर्मा दिया ताके वो जब भी इनके सामने वकूब वजीर होने लगें तो लोग इने पहचान लें कि ये क्यामत की निशानिया दोस्तों किया मत की निशानियों को दो इसों में तकसीम किया गया है एक को कहते हैं अलामाते कुबरा यानि के बड़ी निशानिया निशानिया, मसलने दजाल का जहूर, हबरतीसा अलाइस्लाम की वापसी और याजूज माजूज का खरूज वगरा जबके दूसरी अलामात को कहते हैं अलामात सुग्रा यनि के छोटी निशानिया जिसकी फैरिस बहुत तवील है और इससे पहले की एक वीडियो के अंदर हम इनका तफसीली जाइजा ले चुके हैं कि वो निशानिया किस साथ तक पूरी हो चुकी हैं और क्यामत हमसे कितना दूर है लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर हम मज़ीद अलामात सुग्रा की निशानियों के बारे में जानेंगे जो यकिनां सुनकर आप काम उठेंगे कि आज के दौर के अंदर वो किस तरह से हूब और हो पूरी हो रही हैं लेकिन अलागे रसूल ने आज से 1400 साल पहले इन निशानियों के बारे में इस तरह से वाज़ तोर पर बयान फरमाया कि जैसे ये सब कुछ उनके सामने हो रहा है लेकिन आज वो सब निशानियां हमारे सामने पूरी होने के बावजूद भी हम इने पैचान ही नहीं पा रहे अलमाते सुग्रा यानी छोटी निशानियों में से ऐसी निशानियां जो पहले ही गुजर चुकी हैं इनके अंदर हजूर पाक ﷺ का विसाल मुबारिक चांद का दो टुकड़े होना और मदीना के अंदर एक होलना काग का लगना शामिल है लेकिन जिन निशानियों का जाहर होना भी बाकी है या मजुदा दोर के अंदर वो पूरी हो चुकी हैं वो ये हैं नभी एक करीम ﷺ ने कुर्बे क्यामत की निशानियां बियान करते हुए इरिशाद फरमाया कि मेरी उम्मत के लोग आखरी वक्तों के अंदर एक मौतान जैसी बिमारी का शिकार होंगे यानि के क्यामत से पहले एक वबाई मर्ज इसकदर तेजी से पहलेगा जिससे बेशुमार अमवात होंगी सैकड़ों हजारों लोग इसकी वजह से मौत का शिकार हो जाएंगे और आप ﷺ ने इस बिमारी को कुवास उल गन्म से तश्बी दी यानि के वाईरिस के जरीए पहलने वाली एक ऐसी बिमारी जो सबसे पहले जानवरों को अपनी लपेट में ले ले लेती है और इनके नाक से जुकाम जैसा मादा खारिज होने लगता है या पिर इनसानों के अंदर आज के दोर में अगर वाईरिस की वज़न से पहलने वाली बिमारी पर गौर करें जो सबसे पहले जानवरों के अंदर और इसके बाद इनसानों के अंदर नजला जुकाम और बेताशा अमवाद की वजब बन रही है तो वो है करोना वाइरस जिसकी वज़ा से आज दुनिया भर के अंदर लाखो लोग मतासिर हो चुके हैं और कई हजार अमवाद के साथ लोगों के अंदर बेचैनी के साथ-साथ इनकी हरानगी के अंदर भी इजाफा हो रहा है कि अचानक से पहलने वाली ये मामूली सी बीमारी लाखो लोगों को अपनी लपेट के अंदर लेती जा रही है और इसकी निशानियां भी नबी-करीम स.Α्स की ब्यान करता इस बीमारी की निशानियों में से बहुत ज़्यादा ममाफलत रखती है क्या ये सब मैस इतफाक है हजرت अबने मसूद रज़ियह खीवतानो से रिवायत है कि नवी पाक निसीह इर्शाद फर्माया एबने मसूद कुर्बे क्यामत से कबल औरतों के अंदर बेपर्दगी और बेहयाई आम हो जाएगी वो ऐसा लिबास पहनेंगी जिनने पहन कर भी वो बरना होंगी वो अपनी मस्ती में जुमती होंगी और मर्दों को अपनी जानी बर ट्रैक करने की कोशिश करेंगी आपने फरमाया कि ऐसी ओरतें जननत की खशबू से भी महरूम रहेंगी दोस्तों क्या आज बीगो लाइव और टिक टॉक जैसी एपस ने घर बैठे क्या ओरतों को नीम बरना करके दुनिया के सामने और इसी के जरीय मर्दों को अट्रैक करने और गानों की दुनों पर जुमने के लिए मजबूर नहीं कर दिया इसके बाद आप सललालाई लिए अलिए ने मजीद फरमाया कि औरतों के अंदर आजादी की तरीके जनम लेंगी हम जिन्स परस्ती की तरीकें जोर पकड़ेंगी और जो इस फितनों के दौर के अंदर भी साबित कदम रा वो ऐसे होगा जैसे इसके हाथ के अंदर कोई अंगारा मजूद हो लेकिन फिर भी उसने मुठी बंगर रखियो दुफ़त वाज औरत मार्च के नाम पर मेरा जिसम मेरी मर्जी और हम जिन्स परस्ती की तरीकें औरतों को घरों से बाहर निकाल कर किस तरह से फाशी और अजादी के लिए उभार रही हैं वो किसी से ड़की चुपी बात नहीं है और नहीं हैरत की बात है चुपि कि अलाज के रसूल ने आजसे चौदा सौ साल पहले ये बयान फरुमा दिया कि मेरी उम्मत को ये फतना गहले गा इसलिए आप सो लगा उम्मत को इस फतने से निबटने के लिए कियामत की ये निशानी बयान फरुमा दी लेकिन हम अपना अतसाब खुद कर सकते हैं कि कितने लोगों को इस फितने के बारे में आज पता है या पिर कितने लोगों ने इस नजरीये से इस तहरीक को देखने की कोशिश की इसके बाद आप सलेो ल्हाली औल्युश ने हवएड रुजवखा बिन यमान से फरमाया मुझे खटचा है कि तुम पर असमान से शर् नाजल होगा जो के फ्याजी तक पहुँश जाएगा आप ﷺ से पूछा गया कि ये फ्याजी क्या है या रसूल आप ﷺ ने फरमाया कि बे अबाद बंजर जमीन अरबी जबान के अंदर अस्समा हर इस चीज़ के लिए इस्तमाल करते हैं जो इनसान के सर के उपर मजूद हो या फिर इसका साया इनसान के सर पर पड़े और आज के दोर में आस्मान पर मजूद इस फितने का नाम है सैटलाइट टीवी चैनल्स जो आज बेअबाद बंजर जमीनों पर भी मजूद लोगों के घरों पर हमारी आँखों के सामने मजूद हैं और ये टीवी चैनल्स दिन रात मनफी प्रोपेगेंड़ा करके इनसानों को फितने और फसाद में मुब्तला कर रहे हैं क्योंकि इस मीडिया को दुनिया के सिर्फ चंद ताकतवर तरीन लोगी आज कंट्रोल कर रहे हैं नबी पाक ने फर्माया के मेरे बाद मेरी उम्मत के अंदर तीस के करीब जूटे नबी या कजाब पैदा होंगे जो बातिल बातों के जरीए फितना पैदा करेंगे जमाने कदीम में मुसलिमा कजाब और एक जूटी नबिया जो आप सिर्फ को पैगंबर के कर जाहिर हुई इन जूटे नबियों का सिलसला आज तक चल रहा है जिसका आखरी दावेदार दजाल होगा जो खुद को खुदा का पैगंबर कहेगा लेकिन आला के रसूल सलला लिए वालियों ने फर्माया के मेरी उम्मत के कबाइल यानि अरब के लोग फिर से मुश्रिकीन से मिल जाएंगे और भुतों की पूजा करेंगे मेरे बाद तीफ जूटे नबी जाहर होंगे लेकिन याद रखो के मेरे बाद कोई नबी नहीं है दोरे हाजिर के अंदर एक सदी पहले हिंदुस्तान के अंदर अंग्रेजों ने एक शक्स मिर्जा गुलाम एवत कादियानी को मुसल्मान उम्मत को तोड़ने के लिए और इसे गुम्राग करने के लिए लाँच किया ताके मुसल्मानों के इमान से जहाद और जालिम अकमरान के सामने डट जाने के तालिमात को तोड़ा जा सके इसलांती शक्स ने नबूओत का दावा किया और कहा कि मुझपर असमान से वही नाजिल होती है और मुझे खबर दी गई है कि मैं 80 साल तक जिन्दा रहूंगा लेकिन ये 65 साल की उमर में ही बिमारी से लड़ते हुए बैतल खला में गिर कर मर गया मुलाना सनाओ लाइफ शक्स के सबसे बड़े मुखालिफ थे खुलाम एमद कादियानी ने इने मनाजरे का चैलेंज किया और दावा किया कि हम दोनों मैंसे जो जूटा हो इसे सचे की जिन्दगी में मौत आ जाए इस पर ताउन की बिमारी नाजिल हो जो इसे मौत दे दे इस दुआ के सिर्फ एक साल बाद ही अपनी खुद की बदुआ से ये शक्स तड़ब तड़ब कर मर गया लेकिन इसका शुरू करता फितना आज भी चल रहा है क्योंकि कई सो पेगंबर दावा नबूत कर चुके हैं लेकिन हजूर नबी करीम सुल लाह लिए वालियों ने जिन तीस नबीयों के बारे में बयान किया यानि के जूटे या कजाब ये वो लोग थे जिने हकुमत, शौरत और पैरोकार नसीब हुए जिन में से एक मिर्जा गुलाम मेंद कादियानी भी था आप सुल लाह लिए वालियों ने फरमाया कि आखरी वक्तों के अंदर नाहल, बेईमान, करब्ट और कबीले के सबसे बत्रीन लोग हुक्मरान होंगे इनी लोगों का मौशरे पर गल्बा होगा, लोग इनके शर्से बचने के लिए इनकी इज़त करेंगे और कोई भी इनके सामने हक बात कहने की जुरत नहीं करेगा एमक और जाहिल लोग सबसे ज़्यादा खुशाल होंगे मेरी उमत के लोग पहले के लोगों पर लांते करेंगे, इन्हें बुरा कहेंगे जिसके बाद ये लोग सुर्ख हवाओं, जल्जलों, जमीन में दसने, शकले मस्क होने और पत्रों की बार्शों जैसे निशानियों का इंतजार करें जो एक के बाद एक जाहिर होंगी, जैसे मौतियों का हाल टूटने के बाद एक एक मौती भी खरने लगे आप ﷺ ने फरमाया कि मेरी उम्मत के लोग आखरी जमाने में जिना, रेशम के इस्तमाल, शराब और मौसीकी को हलाल समझने लगेंगे कोई भी इन चीजों को बुरा कहने की जुरत नहीं करेंगे लोग इने इसकतर जदा इस्तमाल करेंगे कि इनके बारे में बुरा होने का या हराम होने का एसास ही बाकी नहीं रहेगा जैसे आज के दौर के अंदर शराब, सोने, रेशम और मौसीकी जैसे काम एक फैशन की सुरत अख्तियार कर चुके हैं और कई मौली के अंदर जिसम फरोशी को एक कारोबार या बिजनिस की हैसित मिल चुकी है और मौशरे की बद तरीन ओड़तें आज के दौर के अंदर ओड़तों के लिए रॉल मौडल बन चुकी है नबी पाक ने फितनों और मौसीब्तों के एक ऐसा वक्त भी आएगा जब एक शक्स अपने साथी की कबर के पास से गुजरेगा तो तमना करेगा कि काश इस कबर में इसके दोस्त की बजाए वो दफ़न होता क्योंकि जिन्दा रहना इसके लिए मरने से ज़्यादा तकलीफ दे है आदमी सुबों के वक्त मौमिन होगा और रात को काफिर यानि दिन के अंदर मामूली फाइदे के लिए अपना दीन बेच देगा और पिर दुबारा रात में नेक अमाल करने लगेगा यानि इसका दीन और इमान कमजोर होगा इसके बाद मजीद आफ लिए वालिए वालिए वसलम ने फरमाया कियामत इस वक्त तक काइम नहीं होगी जब तक एक ऐसी कौम जाहिर नहोगी जो अपनी जबानों से इस तरहां से खाएगी जैसे गाये जमीन से खाती है या टॉक शोस के अंदर हमें वाज़े तोर पर देखने को मिलता है हवरत अंस बिन मालिक बियान करते हैं कि आफ सलिए लाह लिए वालिए वालिए वसलम ने फरमाया कि अलामाते क्यामत में ये भी है कि यक यक मौत की कसरत होगी या या कैंसर जैसी जान लेवा बिमारियों का उमत को सामना होगा और ये इतना जल्दी इनसान को मौत दे देंगी कि इनसान को अपनी वसीयत लिखने की भी मौलत न मिले और ना ही गुनाओं से माफी मागने की जैसे कि आज के दोर के अंदर हम अचानक किसी के बारे में ये खबर सुनते हैं कि उसका इंतकाल हो गया और इसके बाद हमारे दिमाग में आता है कि यार कली तो हुआ हमारे साथ मजूद था लेकिन आज नहीं हैं और ये खबर सुनकर यकीनी नहीं होता आप ﷺ ने मजीद फर्माया कि बजार करीब हो जाएंगे मुसल्मान उम्मत पर दुनिया की अजीम तरीन ताक्ते हैं ऐसे तूट पड़ेंगी जैसे बुके खाने पर तूट पड़ते हैं हवरत सुबान बियान फर्माते हैं एक सक्स ने पूछा कि या रसूल ला क्या इस वक्त हम तदात के अंदर कम होंगे आप ﷺ ने जवाब दिया कि नहीं बलकि आला ताला तुम्हारे दुश्मिनों के दिलों से तुम्हारी हैबत को निकाल कर तुमें वहन में मुब्तला कर देगा यानि दुनिया की महबत और मौत से नफरत आज मुस्लिम मुमालिक पर एले मगरिब की चड़ाई और मुस्लिम उमत के लीडर्स की खामोशी किसी से डगी चुपी नहीं और ना ही मुसल्मान मुमालिक में से खसूसन अरब से कोई भी अपने मुसल्मान भाईयों की मदद के लिए पहुंचा आप सलिए लाह लिए वालिए वसल्म ने मजीद फरमाया कि औरतों की कसरत होगी मर्दों की तदाद कम हो जाएगी क्योंके फितने फसाद और लड़ाईयों के बाद मर्दी कतल होंगे जैसे कि आज हमें रूस में देखने को मिल रहा है जंग एजीम की तबाई के बाद आज वहां पर औरतों की तदाद मर्दों के मुकाबले में कई गुना तक बढ़ चुकी है आपने फरमाया कि मेरी उम्मत में पचास औरतों के लिए सिर्फ एक मर्द होगा लोग कुरान पाक को पढ़कर दुन्यावी फाइदा या इस से उज्जरत तलब करेंगे जो कि आज जारत अरुल्मा कराम और नाथ खान अजरात कर रहे हैं अलगर्ज इस तरह की लातदाद मजीद निशानिया हैं जो अल्ला के रसूल ने कुर्बे क्यामत से पहले अलामात सुग्रा के तोर पर बियान फर्माई और उमत को बार बार बताया कि इन अलामतों के जाहर होने के बाद क्यामत की सबसे बड़ी निशानिया जाहर होंगी और फितनों का अगाज होगा लेकिन आज के दोर के अंदर ये निशानिया की साथ तक पूरी हो चुकी है और लोग इस फितने के बारे में किस कदर आगा हैं इसका इतसाब तो हम खुद कर सकते हैं अमीन मुझे अमीद है कि आज की इस वीडियो से आपको कुछ निया जानने को मिला होगा और आज के ये वीडियो आपको पसंदा होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मजीद इस तरह की इंफरमेटिव वीडियो के लिए इस चैनल को जरूर सब्क्राइब करें अब मैं मिलूंगा आपसे एक नई इंटरिस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखेगा थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो अलाहाफेज से पहले नहीं था में लोगों को अगर हम दस साल पंदा साथ पहले की बात भी करें तो कोई में हार्ली कुछ एक आदा फीस्बूक यह और खुट वगरा उस टाइम पे लोग यो यूज करते थे जो की गूगल ने एक और कुट भी लॉंच किया था उसके लावा लोगों को इतना जादा नहीं था कि मतलब हम लोग इतना जादा वी शुट गैट इन टाश वी इच अदर जितना की अब हो गया है अब तो मिंस अब्री सेकंड अगर टिक टोक पे इंस्टाग्राम पे शोट वीडियो नहीं बनती तो लोगों को लगता कि कि there is something lacking you know or we miss something today तो उसमें क्या होता है कि when we actually feel that we have missed something तो बंदा मतब बाकी अपनी family member से मिलना और वो सब बेशक जादना रखे लेकिन अपनी वीडियो बनाना जिरूर याद रगता है for example जैसे मैं भी हमेशा दियान रखते हूं कि मुझे अपनी एक यूट्यूब वीडियो बनाना है although mine are all reaction videos instagram पे थोड़ी थोड़ी कभी कभी बनाती हूं उसकी बात जो इन्होंने आगे भी mention किया है about the women कि वो लोग ऐसे करेंगी कि चोटे कपड़े पहनने but still they are very confident with that तो वह भी आजकल के टाइम पर हो रहा है कि सबको पता है कि the dressing sense कैसे हो गई है और दज्जाल का तो मैं पता है तो लास्ट जो आएका वो दज्जाल ही होगा दज्जाल का न मुझे जो में प्रीविज वीडियो थे मुझे शूर नहीं था कि दज्जाल कोन होगा बट अभी मुझे clarity है कि दज्जाल जो होगा वो कोई messenger नहीं है फीक messenger बोल सकते हैं कि वो ऐसे आके लोगों को गुम रहा करेगा उसके इलावा जो satellite के बारे में मेंशन बोल दी थी और अगर the messenger of Allah या बोल दो कि Allah से ही कुरान उतर के आया था तो अगर already उसमें यह चीजे मेंशन थी तो obviously वो होनी ही होनी थी अगर उन्हें उस टाइम पर बोला था कि something would be like satellite तो वो आना ही आना था तो इसलिए दुनिया ने इतनी development किया कि अब भी वो सब भी satellite हो होगा कि हम लोग यहां पर बैठे हैं like my hundred and thousand miles away from each other but still we can see each other तो वह भी आजकल possible है कि हम लोग social media आकी थ्रू और वीडियो कॉल के थ्रू एक दूसरे को देख सकते हैं so everything was mentioned and I am surprised to know कि 1400 पहले उनको पता था कि ऐसे satellite भी हो सकती है इसे social media platform भी हो सकते हैं लोग ऐसे करेंगे बिकाज उस टाइम पर तो लोग कवर करके रखते हैं तो उन्हें था पता कि ऐसा टाइम भी आएगा जब लोग अपने short clothes पहने हो यह सब करना स्टार्ट कर देंगे कि आज की वीडियो हम यहीं कदम करते हैं बाई